नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Hemant कुमार ठाकुर। दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि एक आ, मतलब बी एच एम एस के बाद आ, एक उसका फ्यूचर क्या होता है स्टूडेंट्स का, या फिर अपने लाइफ में वह क्या क्या कर सकता है। उसके बाद मैंने बताया था कि हमें एक modernpractice करने की ज़रूरत है होम्योपैथ फिजिशियन को, आ, मतलब जनरेशन के साथ चलने की ज़रूरत है, ठीक है ना। उसके बाद बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर एक modernpractice किस टाइप से की जाती है, इस चीज़ पे आप एक वीडियो बनाइए। तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक homoeopathic physician के बारे में। एक homoeopathic physician या फिर जो होम्योपैथी विंग से जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं, जो फ्यूचर के homoeopathic doctor बनने वाले हैं, उनको एक modern और एक successful doctor बनने के लिए किन किन चीज़ों का फॉलो करना पड़ेगा, किन किन चीज़ों के साथ चलना पड़ेगा, जनरेशन के साथ कैसे चलना पड़ेगा, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ दोस्तों, ठीक है ना। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बताने वाला हूँ मेनली मैं चार पॉइंट, चार टिप्स देने वाला हूँ। इन चार टिप्स में एक टिप्स बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो मैं वीडियो के किसी भी मोड में बता सकता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों अपन स्टार्ट करते हैं कि एक modernpractice करने के लिए, एक modern डॉक्टर बनने के लिए, एक successful डॉक्टर बनने के लिए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है और जनरेशन के साथ चलना किस टाइप से ज़रूरी है, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिए, आज के समय में जो दिखता है ना वही बिकता है, ठीक है ना। तो आज के समय में यदि आप डॉक्टर हैं तो आपको डॉक्टर जैसे दिखना ज़रूरी है, यह पहला पॉइंट है, ठीक है ना। मतलब आपका जो फिजिकल मेकअप है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है ना। यदि आप डॉक्टर हैं तो आपको डॉक्टर जैसा दिखना ज़रूरी है, डॉक्टर जैसा लगना ज़रूरी है, ठीक है ना। लोग आपको देखकर पहचान जाए कि ये डॉक्टर है, ठीक है ना। तो इसके अंतर्गत दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आती हैं। आपका फिज़िकल मेकअप क्या है, आपका बात करने का तरीका क्या है, आपका चलने का तरीका क्या है, आपका हेयर स्टाइल क्या है, तो इन सब चीज़ों को मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक डॉक्टर के लिए, एक प्रोफेशन को मेंटेन करने के लिए it is a very important factor, ठीक है ना। तो पहला पॉइंट आपका क्लियर हो गया दोस्तों कि आपको डॉक्टर टाइप दिखना ज़रूरी है, ठीक है ना। इसमें आपका जो पहनावा है यह डॉक्टर टाइप लगना चाहिए, मतलब आपका जो पूरा बॉडी का जो फिजिकल मेकअप है यह डॉक्टर टाइप लगना ज़रूरी है, पहला पॉइंट। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट आता है एक होम्योपैथ फिजिशियन के लिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम्स बहुत सारे डॉक्टर्स के साथ में देखता आ रहा हूँ और बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों का भी यह कहना आ रहा है कि सर मतलब हम लोग क्या हॉस्पिटल नहीं खोल सकते क्या, या फिर हमारा जो सेटअप है, क्योंकि मैं बहुत सारे होम्योपैथ फिजिशियन देखता हूँ जो एक अपनी क्लिनिक चलाते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यह जो मेरा नेक्स्ट पॉइंट है यह है आपका क्लिनिकल सेटअप, ठीक है ना। दोस्तों क्लिनिकल सेटअप बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए जैसे जैसे जनरेशन आगे जाते जा रही है, हमें भी जनरेशन के साथ चलने की ज़रूरत है, ठीक है ना। दिखावा करना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। दिखावा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आज के समय में जो है ना, आ, मैंने जैसा पहले बोला ना, जो दिखता है ना वही बिकता है, तो दिखावा बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। अभी मैं इम्पोर्टेंट पॉइंट भी बताने वाला हूँ, लेकिन जो मैं जो एक्सटर्नल पॉइंट है, जो सेकेंडरी पॉइंट है, यह जो आपकी प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती हैं, ठीक है ना, यह बता रहा हूँ, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट मेरा क्या था, क्लिनिकल सेटअप। मतलब आपका क्लिनिकल सेटअप ऐसा लगना चाहिए कि यार यहाँ पे सही में कुछ है, क्लिनिक है, मतलब पेशेंट आपके क्लिनिक में जाने से पहले उसे लगना चाहिए कि सच में मैं डॉक्टर के यहाँ आया हूँ, ठीक है ना। इसके लिए दोस्तों बहुत सारी चीज़ों को आपका ध्यान आपको ध्यान रखना ज़रूरी होता है। जैसे कि आपके आपका चाहे क्लिनिक छोटा हो लेकिन अच्छा हो, ठीक है ना। उसमें कुछ चीज़ों को मैं आ, मतलब मेरा एक अनुभव, मेरा देखिए छोटा सा एक नॉलेज है, मेरा छोटा सा अनुभव है, लेकिन मेरा एक अनुभव के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा उन क्लिनिक के साथ में आपको किन किन चीज़ों को ऐड रखना ज़रूरी है, क्या क्या सुविधाएं रखना ज़रूरी है अपनी क्लिनिक में। पहली चीज़ तो दोस्तों आपका जो सेटअप है वह बहुत बढ़िया होना चाहिए। दूसरी चीज़ दोस्तों कि आपके क्लिनिक में एक पैथोलॉजी अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है ना। homoeopathic doctor की यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स मैं लोगों के मुंह से सुनता हूँ कि homoeopathic physician कोई टेस्ट नहीं करवाते, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करवाते। सही बात है, जो इमेज है आपकी वह लोग बताते हैं, ठीक है ना। तो जो मैं अभी जो स्टूडेंट्स हैं, जो फ्यूचर में जो homoeopathic physician बनने वाले हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ हर एक पेशेंट की जो है, आपको ऐसा लगता है कि इसे इन्वेस्टिगेशन करवाना चाहिए तो it is a very important factor for the practice, ठीक है ना। यह बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है दोस्तों, यह बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको यह ट्रीटमेंट में भी हेल्प करेगा और डिसीज़ की ट्रैवलिंग में भी है, मतलब डिसीज़ किस स्टेज में है, और होम्योपैथी में भी तो यह चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है ना। डायग्नोसिस ऑफ डिसीज़ पढ़ा है ना आपने, है ना, ऑब्स्टेकल टू क्योर पढ़ा है ना आपने, तो ये इन सब चीज़ों को जानने के लिए क्या ज़रूरी है ना कि डिसीज़ किस स्टेज में है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा अपने को, इन्वेस्टिगेशन ज़रूरी है ना। तो मैं मेरा यही कहने का मतलब यही है कि आपके क्लिनिक में एक पैथोलॉजी का होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है ना। उसके बाद जो क्लिनिकल सेटअप में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वह है दोस्तों कि मतलब आपके क्लिनिक के साथ में आपकी एक मेडिकल स्टोर मतलब फार्मेसी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। जो आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब, आप ऐसा नहीं कि पूरी मेडिसिन अपने क्लिनिक में पूरा मतलब पूरा मतलब जमा के रखें अपनी क्लिनिक में, नहीं नहीं, ज़माने के साथ चलिए आप, ठीक है। आपकी जो फार्मेसी होना चाहिए वह क्लिनिक से, क्लिनिक के मतलब आपके पूरे क्लिनिकल सेटअप में ही अंदर में कहीं अलग चैम्बर होना चाहिए उसका, ठीक है ना। मतलब फार्मेसी का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना, जिसमें आप अपनी होम्योपैथी जो मेडिसिन हैं उन्हें स्टोर करके रख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये था मतलब एक क्लिनिकल क्लिनिक का जो आपका सेटअप, मतलब एक आइडियल सेटअप मेरे हिसाब से। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग भी थोड़ा बहुत इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन एक ये अच्छा मतलब सेटअप जो होना चाहिए आपका, लगना चाहिए कि यहाँ पे कोई डॉक्टर प्रैक्टिस करता है, ठीक है ना। ये था दूसरा पॉइंट दोस्तों, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है आपका बिहेवियर। सब चीज़ें हो गई अच्छी, आपका पर्सनालिटी आपकी अच्छी है, आपका क्लिनिकल सेटअप अच्छा है, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों कि एक डॉक्टर का बिहेवियर क्या है। देखिए दोस्तों, जब पेशेंट आपके पास आता है ना, तो आपकी बातें सुनकर, आपका व्यवहार देखकर, आपका बिहेवियर देखकर ना वो आधा वैसे ही ठीक हो जाता है, ठीक है ना। तो मतलब आपका बिहेवियर, एक पेशेंट के साथ डील करने का जो तरीका होना चाहिए आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, आज के समय के जो पेशेंट हैं वह भी अपडेट होते जा रहे हैं, ठीक है ना। आपको उन मतलब पेशेंट को हर चीज़ समझाना बहुत ज़रूरी है, पेशेंट को सेटिस्फैक्शन मिलना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। आपका बात करने का तरीका, पेशेंट के साथ कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। इससे इससे होगा क्या कि यदि आपको आपके द्वारा दिया गया ट्रीटमेंट हो सकता है कभी उसे हो सकता है कभी मतलब उसे प्रॉफिट ना मिला हो या फिर फ़ायदा ना मिला हो, लेकिन वह नेक्स्ट बार आपके पास आएगा। क्यों आएगा पता है? वह यह सोचेगा नहीं यार उस डॉक्टर का ना बिहेवियर बहुत अच्छा है, एक बार और ज़रूर दिखाते हैं, मतलब दूसरा मौका आपको ज़रूर देगा यदि आपका बिहेवियर अच्छा है तो, ठीक है ना। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं दोस्तों। आपको पेशेंट को हर एक चीज़ बताना है कि आपकी जो डिसीज़ है वो किस स्टेज में है, या आपकी जो डिसीज़ के जो है कॉज क्या है, तो आपको मतलब इन इन चीज़ों का मतलब आपको डिसीज़ से रिलेटेड हर एक चीज़ उसे समझाना है ताकि उससे पेशेंट जो है सेटिस्फाई हो आपसे, ठीक है ना। आपका यदि आपका जो पेशेंट है वह आपके यदि फादर के एज का है तो आपको पेशेंट को लगना चाहिए कि मैंने अपने बेटे से ट्रीटमेंट करवाया, ठीक है ना। यदि आपके वो भाई के एज का है तो आपको लगना, मतलब पेशेंट को लगना चाहिए कि मैंने अपने भाई से ट्रीटमेंट करवाया। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों एक डॉक्टर के लिए, एक homoeopathic physician के लिए बोलना चाहूँगा मेनली मैं, ठीक है ना, क्योंकि मैं मेनली homoeopathic physician की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये बात हुई, तीसरा पॉइंट हो गया आपका बिहेवियर। अब दोस्तों जो चौथा पॉइंट है, it is a very important point, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है हर एक फिजिशियन के लिए, चाहे वो होम्योपैथी विंग से हो, आयुर्वेदिक विंग से हो, या फिर modern मेडिसिन से हो, ठीक है ना।
देखिए दोस्तों, ये सब चीज़ें जो मैंने अभी तक बताया आपको, यह सब सेकेंडरी चीज़ें हैं, ठीक है ना। यह लगभग फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट बोल सकते हैं आपकी प्रैक्टिस पे इफेक्ट डालती हैं, ठीक है ना। लेकिन अब जो मैं मैं एक जो मेन पॉइंट बता रहा हूँ, यह सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आप कैसे successful डॉक्टर बन सकते हैं, ठीक है ना। तो चौथा पॉइंट है दोस्तों आपकी स्किल्स, आपकी कला, आपका नॉलेज, ठीक है ना। एक डॉक्टर के लिए उसका नॉलेज बहुत इम्पोर्टेंट रखता है उसकी प्रैक्टिस लाइफ में, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, यदि आप अच्छा क्लिनिक डाल लेते हैं, अच्छा फिजिकल मेकअप, अच्छी पर्सनालिटी बना लेते हैं, आपका बिहेवियर भी बहुत अच्छा है, लेकिन आपकी यदि प्रैक्टिस में जो पकड़ है कहना चाहिए, जो आपका नॉलेज है, यदि वो वीक है तो ये सब चीज़ें धरी की धरी रह जाएंगी, ठीक है ना। तो सबसे मेन पॉइंट होता है दोस्तों आपका नॉलेज, आपकी स्किल्स। देखिए दोस्तों, एक डॉक्टर के लिए उसका नॉलेज, थ्योरेटिकल नॉलेज जो होता है वह ज़रूरी नहीं होता। यह मायने नहीं रखता कि वह स्टूडेंट लाइफ में उन्होंने फर्स्ट ईयर में कितने परसेंट बनाया, सेकंड ईयर में कितने परसेंट बनाया, ये कुछ भी मायने नहीं रखता है, ठीक है ना। प्रैक्टिस लाइफ अलग चीज़ है। बहुत सारे ऐसे आ, मतलब मेरे सीनियर से बोल दें या फिर बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो मतलब मैं जानता हूँ उन लोगों को जो अपनी थ्योरेटिकल, अपनी स्टूडेंट लाइफ में बहुत ही मतलब एक मीडियम स्टूडेंट, एवरेज स्टूडेंट बोल सकते हैं, लेकिन अभी आज उनकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूर, बहुत मतलब अच्छी है, एक successful डॉक्टर के रूप में उभर रहे हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इसके लिए आपको डिसीज़ का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, ड्रग का नॉलेज। यदि आप homoeopathic physician हैं तो आप अफोरिज्म नंबर तीन को अच्छे से स्टडी कर लीजिए, उसमें नॉलेज ऑफ फिजिशियन दिया हुआ है, उसे आप अच्छे से पढ़िए और उन चीज़ों को ध्यान रखिए, ठीक है ना। इन चीज आपके स्किल्स में दोस्तों आपको मैनेजमेंट मतलब मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। homoeopathic physician एक्चुअल में क्या जो एक्यूट केस जो होते हैं उनको मतलब आ, मतलब ट्रीट करना पसंद नहीं करते बोलते हैं, या फिर एक्यूट केस बहुत कम देखते हैं अपनी प्रैक्टिस लाइफ में। तो मैं जो फ्यूचर के जो modern डॉक्टर्स जो अभी आने वाले हैं, जो स्टूडेंट्स हैं अभी जो फ्यूचर में homoeopathic physician बनने वाले हैं, उनसे यह रिक्वेस्ट करूंगा मैं कि आप एक अच्छा मैनेजमेंट पर ध्यान दीजिए कि डिसीज़ का हम मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं, एक्यूट केस को हैंडल कैसे कर, कर सकते हैं by the use of homeopathic medicine, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ थे मेनली चार पॉइंट जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए और आप लोगों के कमेंट आए थे तो मैंने बताया आप लोगों को। इसके अलावा भी यदि आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। मिलते हैं फिर से हम नई वीडियो में नई मेडिकल अपडेट के साथ, नई मेडिकल टिप्स के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।